दोस्ते दोस्तों नया सदन तो बन गया चका चोन से भरपूर लेकिन पुराने सदन का क्या हुआ? क्या पुरानी संसद को तोड़ दिया जाएगा? नय संसद की आखिर जरूरत क्यों पड़ी? नय और पुराने संसद में अंतर क्या है? बनाने में कितना खर्च आया और इसे बनाया किसने? कभी सोचा आपने? ऐसे कई सवालों के जवाब यहां मिलेंगे. चलिए नय सदन के साथ साथ आज याद करते हैं उस पुराने सदन को जो कई बड़ी घटनाओं की दवाब यहां दिया? इस सवाल की जो उठाय जा रहा है कि क्या पुराने संसद को तोड़ दिया जाएगा? देखे इसके कई विकल्प हैं. किंद्री आवास एंग चेहरी विकास मंत्री हरदीप सिंगपुरी ने रायसभा में एक वक्त में कहा था कि जब संसद की नई इमारत बंद कर तयार हो जाएगी तो पुरानी इमारत की मरमत करनी होगी और वैकल्पिक तोर पर इसका इस्तेमाल करना होगा. अर्दीपुरी ने ये बात कही थी. सरकार के मुताबि पुराने संसद धोन को ढाया नहीं जायागा. इसे संरक्षित रखा जाएगा क्योंकि ये देश की पुरा तात्विक संपत्ती है. संसद से जुड़े कारकमों के आयोजन के लिए इस इमारत का इस्तेमाल किया पुराने संसद धोन को बिटिश वास्तुकार सर एडविन लुकियंस और हर्बर बेकर ने काउंसिल हाउस के रुप में इसे डिजाइन किया था. इसे हम सब में पढ़ा है. इसे बनाने में 6 साल लगे थे. तब इसे बनाने पर 83 लाक रुपए खर्च हुए थे. वहीं आज नय बहुन को बनाने में करीब 1200 करुण रुपए का खर्च आया है. संसद धोन करीब 100 साल पुराना है. केंच सरकार का कहना है कि मौजूदा संसद धोन में संसदों के बैठने के लिए परयाप्त जगयर नहीं थी. मौजूदा वक्त में लोगसभा सीटों की संख्या 545 हम संसदों के बैठने की जग है. वहीं नए राजसभा हॉल पीक शम्ता को बढ़ा कर 384 किया गया है. नए राजसभा कमल के थीम पर बनी है. नए संसद धोन की संयुक्त बैठक की बात करें तो उस दोरान वहां पर 1272 सद से बैठ सकेंगी. संसदों के अलावा सैकडों की संख कारी यहां है जो संसद में काम करते हैं लगातार बढ़ते दबाओं के कारण संसद भवन में काफी भीड हो गई थी. सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट के तहत नए संसद भवन का निर्मार किया गया है. इस प्रोजेक्ट का खाता गुजरात इस्थितिक यह बाते हैं जो कहीं न कहीं सोचने को मजूर करती हैं. दरसल सेंट्रल विस्टा राजपत के करीब दोनों तरफ के इलाके को कहते हैं जिसमें राजपती भवन से इंडिया गेर के करीब प्रिंसेस पार्क का इलाका भी शामिल है. सेंट्रल विस्टा के तहत राजपती सुरक्षा के लिहाज से बात करें तो करीब सौ साल पहले जब संसद्वान का निर्माड हुआ था उस वक्त दिल्ली वुकंपी अक्षेत्र 2 में थी लेकिन अब ये चार में पहुच गई है बदलते वक्त के साथ संसद्वान में सीलन जैसी दिकते भी पैदा हुई है और आग लगने का खत्रा बड़ा है समस्काइब